आज की इस वीडियो का क्षा में आपका स्वागत है मुझे पूरी आशा है कि आप सब ठीक से होंगे, स्वस्थ होंगे बच्चों आज हम व्याकरन से संबने जो विशे पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है सर्वनाम सर्वनाम की परीभाश है इस प्रकार है संग्या के स्थान पर प्रियोग किये जाने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं जैसे आप, तू, ये, मैं, वो, कुछ, कोई, आदी उधारन राम खेल कर आया, वो अब पढ़ेगा राहुल ने अपने दोसों से कहा, मैं भी खेलूंगा इसमें वो और मैं सर्वनाम है सर्वनाम के भेद, सर्वनाम के छे भेद हैं पुर्श वाचक सर्वना, निश्चे वाचक सर्वना, अनिश्चे वाचक सर्वना, प्रश्ण वाचक सर्वना, संभंध वाचक सर्वना, निजवाचक सर्वना पहला भेद पुर्शिवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम का प्रियोग बोलने वाले, सुनने वाले या किसी अन्य के लिए होता है, उसे पुर्शिवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, तुम, वह, आदी पुर्शिवाचक सर्वनाम के तीन भेद हैं, पहला उत्तम पुरुष, दूसरा उत्तम पुरुष मेंस फर्स परसन, मध्याम पुरुष मेंस सेकंड परसन, अन्य पुरुष मेंस थर्ड परसन, उत्तम पुरुष, जिस सर्वनाम का प्रियोग बोलने वाला या लिखने वाला अपने लिए करता है, उस सर्वनाम को उत्तम पुर्श वाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं पत्र लिखता हूँ, हम रोज स्कूल जाते हैं, इसमें मैं और हम उत्तम पुर्श है, मध्यम पुर्श बोलने वाला या लिखने वाला, जिस सर्वनाम का प्रियोग सुनने वाले य अन्य पुर्ष बोलने वाले या सुनने वाले अपने या सामने वाले के अलावा अन्य तीसरी व्यक्ति के लिए जिस सर्वनाम का प्रियोग करते हैं उस सर्वनाम को अन्य पुर्ष वाजक सर्वनाम कहते हैं जैसे वह फल खाता है वे लोग दिन भर खेलते हैं इसमें वह और और वे अन्यपुर्ष वाचक सर्वनाम है. अब इसका दूसरा भेद निश्के वाचक सर्वनाम. जो सर्वनाम किसी निश्चित वस्तू, व्यक्ति या घटना के लिए प्रियोग्थ होते हैं, वे निश्के वाचक सर्वनाम कहलाते हैं. जैसे वह मेरा भाई है ये एक किताब है इसमें वह और ये निश्चे वाचक सर्वनाम है क्योंकि इसमें कोई संधे नहीं है तीसरा भेद, अनिश्चे वाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम किसी अनिश्चित वस्तू, अनिश्चित व्यक्ति या अनिश्चित घटना के लिए प्यूक्त होते हैं, वह अनिश्चे वाचक सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे कोई आ रहा है, कुछ काम करो, इसमें कोई और कुछ इसम जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्ण करने के लिए किया जाता है वो प्रश्ण वाचक सर्वनाम होता है जैसे आपने क्या खाया है वहां कौन गा रहा है इसमें क्या और कौन प्रश्ण वाचक सर्वनाम है पांचवा भेत संबद वाचक सर्वनाम जिस सर्वनाम से एक या वाके से संबंद जाना जाता है, वो संबंद वाचक सर्वनाम होता है, जैसे जो सोवेगा, सो खावेगा, जो करेगा, सो भरेगा, इसमें जो और सो का आपस में संबंद है, इसलिए ये संबंद वाचक सर्वनाम जाना जाता है, अन्तिमभेद निजवाचक सर्वनाम, वक अपना काम अपने आप करना चाहिए, तुम अपना काम समयम करो, अपने आप अपना ये निजवाचक सर्वनाम कहलाता है, तो बच्चों मुझे पूरी आशा है कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया हुगा, धन्यवाद.